Friends, जब मेकअप पुराना हो जाता है तो आप क्या करते हो? ऑब्वियसली फेंक ही देते होंगे, है ना? लेकिन ये वीडियो देखने के बाद आप कभी अपना पुराना मेकअप जो एक्सपायर हो गया है वो फेंकेंगे नहीं। आपको जानकर हैरानी होगी कि फेंक देने वाली चीज़ से इतनी अच्छी आर्ट बन सकती है। तो चलिए, मैं हूं दीप्ति, मेरे YouTube channel learn with me में आप सबका स्वागत है। आज देख लेते हैं कि फेंक देने वाली चीज़ों से भी कितनी अच्छी घर की डेकोरेशन की चीज़ें हम बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक बोतल ले ली है जो भी बेकार थी, उसके ऊपर मैंने जेसो लगा लिया है। बोतल ना हो तो कोई भी डिब्बा कुछ भी ले सकते हो, शैम्पू की बोतल कुछ भी ले सकते हो। बेस के लिए एक्रेलिक वाइट कलर या जेसो कुछ भी आप इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हो। उसके एक साइड मैंने ये थोड़ा सा पेंटिंग बना लिया। अगर आपका ड्रॉ अच्छा ना हो तो आप इसकी जगह ट्रेस भी कर सकते हो। अब यहाँ पर मैंने गोल्ड मेटेलिक कलर जो एक्रेलिक कलर आते हैं उससे मैंने एक कोन बना लिया है और इस कोन से मैं जो ये मैंने ड्रॉ किया है उसकी आउटलाइन बना लूँगी। मैं ऑलवेज़ कहती हूँ कि जब वेस्ट में से बेस्ट बना रहे हो तो पूरी चीज़ें वेस्ट नहीं होती, कुछ उसमें अपनी चीज़ें भी ऐड करनी होती है। तो बस ये थोड़ा सा एक्रेलिक कलर बहुत ही कम लगता है तो छोटा सा कोन बना लिया है, उसमें से भी बहुत ही बच जाएगा, जिसका प्रयोग आप दूसरी किसी भी चीज़ पर कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं बहुत ही क्लियर आउटलाइन बना लूँगी। मैंने यहाँ पर बोतल का यूज़ किया है, इसकी जगह आप फ्लावर वाज या कोई भी पुरानी चीज़ हो जिसको आप सुंदर बनाना चाहते हो उसके ऊपर भी ये कर सकते हो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। जिसने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है उसको फिर से करने की ज़रूरत नहीं है, तो जिसने नहीं किया है वो पहले जाके सब्सक्राइब कर ले, बाकी का वीडियो चलता ही रहेगा। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो गोल्डन वो कोन वर्क करना था वो मैंने फिनिश कर लिया है। अब इसको कम्प्लीटली सूखने देंगे। एक्रेलिक कलर जल्दी सूख जाते हैं, लेकिन कोन वर्क जो होता है उसको सूखने में थोड़ी सी देर लगती है। अब यहाँ पर मेरा ये कोन वर्क सूख गया है। अब आगे की प्रोसेस करते हैं। अब आती है मेन चीज़। तो यहाँ पर मैंने पुरानी नेल पॉलिश जो ठीक हो गई है और आईलाइनर ले ली है। तो ये आईलाइनर एक्सपायर हो चुकी है, तो इसका प्रयोग मैं यहाँ पर करूँगी।
एक्सपायर चीज़ें हम अपने लिए यूज़ तो नहीं करते, तो फिर मैंने सोचा फेंक ही दूँ, लेकिन ये सूखी नहीं थी तो मैंने सोचा चलिए कुछ काम में ले लेते हैं। देखो कितना अच्छा दिख रहा है। वैसे भी इस कलरफुल आईलाइनर का इतना तो यूज़ होता नहीं, तो पड़े पड़े बेकारी हो जाती है। और यहाँ पर ये कलर कितना ब्यूटीफुल दिख रहा है, किसी को देखकर समझ में ही नहीं आएगा कि ये पुराने मेकअप से किया हुआ है। और ये दो चार नेल पॉलिश भी ठीक हो गई है। अगर नहीं भी ठीक हो गई हो और अगर आपको नेल पॉलिश से करना हो तो दस रुपये में रोड साइड बहुत ही अच्छी अच्छी नेल पॉलिश मिल जाती है। एक्रेलिक के मेटेलिक या पर्ल कलर लेने जाओ तो बहुत कॉस्टली पड़ेगा, इससे तो ये बहुत ही सस्ता पड़ेगा। तो है ना ये कितना अच्छा आइडिया। ये ब्लू कलर का नेल पॉलिश जो ठीक हो गया है उसको हम यूज़ में ले लेंगे। ब्रश से मैं लगा रही थी लेकिन मज़ा नहीं आ रहा था, फिर मैंने उसको कोन में भर दिया और बाकी का जो है उसको मैंने कोन से कंप्लीट कर दिया, तो करने में बहुत ही इजी रहा। ये सब फिनिश हो जाने के बाद गोल्डन कोन से मैंने फिर से एक बार आउटलाइन बना दी है, जिससे हमारा पेंटिंग बहुत ही सुंदर उभर कर आया है। तो देखा फ्रेंड्स, दस बीस रुपये में जो नेल पॉलिश मिलती है उससे कितनी अच्छी पेंटिंग बन सकती है। और नेल पॉलिश में एक अपनी शाइन होती है जिससे हमारी पेंटिंग बहुत ही खूबसूरत दिखती है। ये सब कलर ऐसे हैं कि जिसके ऊपर आपको वार्निश किए बिना ही शाइन आ जाएगी। तो अब ये पूरा हो जाए कोन वर्क, उसके बाद हम इसको अच्छी तरह से सूखने देंगे। मैंने आपको पहले ही बताया कि कोन वर्क को सूखने में थोड़ी सी ज़्यादा देर लगती है, तो उससे पहले टच ना करें, नहीं तो आपका वर्क बिगड़ सकता है। तो यहाँ पर हमारी बोतल का आर्ट ऑलमोस्ट फिनिश हो चुका है। वैसे तो ये वाइट बैकग्राउंड जो है इसके ऊपर ये पेंटिंग बहुत ही खूबसूरत दिख रही है, लेकिन कुछ अधूरा लग रहा था, तो मैंने गोल्डन और ब्लू कलर से पूरा बैकग्राउंड अच्छे से सजा दिया है। और फिर ग्लू से मैंने थोड़े से मिरर स्टिक कर दिए हैं। तो ये रहा इसका फाइनल लुक। आप कमेंट कर कर मुझे बताओ कि आपको ये बोतल कैसी लग रही है। तो देखा फ्रेंड्स, एक खाली बेकार पड़ी बोतल जो हम फेंकने वाले थे और जो फेंकने वाले थे मेकअप का सामान जो कि एक्सपायर हो गया था, उससे ये कितना खूबसूरत और ब्यूटीफुल हमारा मान लो एक वेज रेडी हो गया। इसमें आप पानी डालकर मनी प्लांट उगा सकते हो। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक।